हेलो दोस्तों, welcome to my new video. दोस्तों, क्या आप बहुत ही ज़्यादा खाना खा रहे हैं लेकिन आपका जो वज़न होता है वो वज़न नहीं बढ़ पा रहा है, या फिर आपने आसपास के कई ऐसे लोगों को देखा होगा जो कि आपकी तरह बहुत ही ज़्यादा खाना खाते हैं लेकिन उसकी जो बॉडी होती है वो बॉडी नहीं बन पाती है, या फिर वो दुबले पतले ही रह जाते हैं। खाना तो वो बहुत ही खाते हैं लेकिन वो जो खाना होता है वो उसके शरीर पर लगता नहीं है। तो दोस्तों, इसके पीछे कौन-कौन से कारण होते हैं वो कारण हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं। तो दोस्तों चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, इस वीडियो में मैंने सिर्फ और सिर्फ कारण के बारे में बात की है कि वज़न हम खाना तो खा लेते हैं लेकिन आपका जो वज़न होता है वो वज़न नहीं बढ़ता है। तो इसके पीछे क्या-क्या कारण होते हैं उस कारण के बारे में ही बात की। ऐसा क्यों किया? क्योंकि आप क्या करते हैं कि आप अगर आपका वज़न नहीं बढ़ पा रहा है या फिर आपका वज़न कम हो रहा है तो आप क्या करते हैं, आप इंटरनेट पर जाके सर्च करते हैं और कोई ना कोई नुस्खा आजमा लेते हैं और या फिर कोई ना कोई ट्रीटमेंट ले लेते हैं, लेकिन इसकी वजह से आपका जो वज़न होता है वो वज़न नहीं बढ़ पाता है क्योंकि आपने सही कारण को नहीं जाना। अगर आप एक बार सही कारण जान लेते हैं तो इसके अकॉर्डिंग उसकी ट्रीटमेंट होती है। अगर आप वो ट्रीटमेंट लेते हैं, वो इलाज करते हैं तो इसकी वजह से आपका वज़न कम होने की जो तकलीफ़ होती है, जो प्रॉब्लम होती है वो अपने आप ठीक हो जाएगी। तो दोस्तों चलिए इसके कारण के बारे में जानते हैं। दोस्तों, सबसे पहला जो कारण होता है वो होता है माल न्यूट्रिशन। माल न्यूट्रिशन क्या होता है, यानी कि आप जो भी खाना खा रहे हैं उसमें ना ही तो फैट है, ना ही प्रोटीन है और ना ही कार्बोहाइड्रेट है। आप ऐसा खाना खा रहे हैं जिसमें इन तीनों चीज़ों की कमी होती है तो इसकी वजह से आपको वेट लॉस की प्रॉब्लम रह सकती है। ऐसा क्यों होता है? आप जो भी खाना खाते हैं तो वो जो खाना होता है उसमें ये जो तीनों चीज़ें होती है उसका होना आवश्यक होता है। लेकिन अगर आप इन तीनों चीज़ों को बैलेंस मात्रा में ले रहे हैं या फिर बैलेंस डाइट आप ले रहे हैं तो इसकी वजह से आपका जो वेट होता है वो गेन होता है। आपने कई जगह पर ऐसा सुना होगा कि अगर आपको वज़न बढ़ाना है तो आपको फलियाँ खाना होगा, आपको कई प्रकार की दाल खानी होगी, आपको जो होता है वो बनाना खाना होगा, आपको दूध पीना होगा, आपको कई तरह के प्रोटीन्स लेने होंगे। तो इसके पीछे मेन क्या रीज़न होता है? माल न्यूट्रिशन होता है। अगर आप ज़्यादा से ज़्यादा इन इन चीज़ों को खाने लग जाओ तो आपका वजन होता है वो अपने आप ही बढ़ जाता है। ओके, तो सबसे पहला जो कारण होता है वो होता है माल न्यूट्रिशन, यानी कि आपके शरीर में प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट और फैट होते हैं उसकी जो नॉर्मल वैल्यू होती है वो कम रहती है। अगर आपको इसकी वैल्यू बढ़ा देते हैं तो अपने आप ही आपका वजन जो होता है वो बढ़ जाएगा। दोस्तों, अब हम बात करते हैं दूसरे कारण के बारे में। जो दूसरा कारण होता है वो होता है हाइपरथायरॉयडिज्म। दोस्तों, हमारे शरीर में एक थायराइड करके एक ग्लैंड होती है, वो थायराइड ग्लैंड हमारे शरीर में कई जगह पर काम करती है। ओके, तो ये जो हमारी जो थायराइड होती है वो हमारे शरीर में ऑलमोस्ट सभी जगह पर काम करती है। जैसे कि हमारे सेल पर सबसे पहले इफेक्ट करती है, इसके बाद हमारे हार्ट पर इफेक्ट करती है, हमारे हार्ट के जो नॉर्मल फंक्शन होते हैं उसको इसमें भी हेल्प करते हैं, इसके साथ हमारे जो ब्रेन के फंक्शन होते हैं उसमें भी हेल्प करते हैं। ओके, इसके साथ साथ हमारे जो बॉडी के मेटाबॉलिज्म होती है उसमें भी वो रिएक्ट करती है या फिर उसमें भी उसका बड़ा रोल प्ले करती है। इसके साथ साथ हमारी डाइजेस्टिव सिस्टम पर इफेक्ट करती है, उसमें जो डाइजेस्टिव सिस्टम की जो मोर्टालिटी हो उसको इंक्रीज़ करती है उसको। ओके, इसके साथ साथ हमारी मसल्स पर भी इफेक्ट करती है, हमारे बोन पर इफेक्ट करती है। ओके, तो ये जो थायराइड ग्लैंड होती है वो सभी जगह पर काम करती है। लेकिन अगर एक बार जो हमारी जो थायराइड ग्लैंड होती है वो थायराइड ग्लैंड हाइपर एक्टिव हो जाती है, यानी कि वो अपने काम से ज़्यादा काम करने लगती है, तो इसकी वजह से क्या होगा कि जो हमारा जो मेटाबॉलिज्म होगा, हमारे जो बॉडी का जो नॉर्मल फंक्शन होगा वो ज़्यादा से ज़्यादा फंक्शन बढ़ना शुरू हो जाएगा। तो इसकी वजह से क्या होगा, हमारी जो डाइजेस्टिव सिस्टम रहेगी उसमें उसकी मोर्टालिटी ज़्यादा बढ़ जाएगी, हमारे जो हार्ट के फंक्शन होते हैं उसमें ज़्यादा बढ़ जाएगा, तो इसकी वजह से हमें ट्रेकिकार्डिया देखने को मिलती है। ओके, इसकी वजह से हमें पाल्पिटेशन देखने को मिलता है, हमारे जो ब्रेन की जो एक्टिविटी है वो भी बढ़ जाएगी। तो इसकी वजह से हमें क्या देखने को मिलता है, हमें मेंटल टेंशन देखने को मिलता है, ओके, स्ट्रेस देखने को मिलता है, डिप्रेशन देखने को मिलता है। इसके साथ साथ हमारी जो सेल की एक्टिविटी वो भी बढ़ जाएगी। तो ओवरऑल जो होगी वो हमारे थायराइड हाइपरथायरॉयडिज्म की वजह से क्या होगा, हमारा मेटाबॉलिज्म बढ़ जाएगा। अगर एक बार हमारा मेटाबॉलिज्म बढ़ जाता है तो हमने जो आगे बात करी थी माइक्रो न्यूट्रिएंट्स के बारे में, जो कि फैट था, कार्बोहाइड्रेट था, प्रोटीन था, वो मेटाबोलाइज होकर ज़्यादा से ज़्यादा वो बर्न हो जाएगा, यानी कि वो ज़्यादा से ज़्यादा हमारी बॉडी में से ख़त्म हो जाएगा एनर्जी के लिए। तो इसकी वजह से क्या होगा, ओवरऑल हमारी बॉडी में जो फैट होता है उसकी मात्रा कम रहेगी, प्रोटीन कम हो जाएगा, कार्बोहाइड्रेट कम हो जाएगा। तो इसकी वजह से हमारा जो वजन होता है वो वजन कम हो जाता है हाइपरथायरॉयडिज्म की मदद से। ओके, तो दोस्तों ये था हाइपरथायरॉयडिज्म, जो कि ये दूसरा कारण होता है वेट लॉस होने का, या फिर अगर आपका जो थायराइड का लेवल होता है वो थोड़ा सा भी इंक्रीज है तो इसकी वजह से आपका जो मेटाबॉलिज्म होता है वो थोड़ा सा इंक्रीज रहेगा, तो इसकी वजह से आपका जो आप जो भी खाना खा रहे हैं वो ज़्यादा से ज़्यादा मेटाबॉलाइज हो जाएगा, तो इसकी वजह से भी आपका जो वजन होता है वो वजन कम हो जाता है। दोस्तों अब हम बात करते हैं तीसरे कोज के बारे में। जो तीसरा कोज होता है वो होता है स्ट्रेस। दोस्तों यहाँ पर क्या होता है कि हम अपनी यहाँ पर जो अपनी लाइफस्टाइल होती है वो अभी के लिए बहुत ही झड़पी हो गई है, तो इसकी वजह से क्या होता है, हमें कई तरह की टेंशन देखने को मिलती है या फिर स्ट्रेस देखने को मिलती है। जैसे कि किसी भी टाइप का फाइनेंशियल स्ट्रेस हो सकता है, फैमिली फैमिली से रिलेटेड स्ट्रेस हो सकता है, कोई भी एग्ज़ाम से रिलेटेड स्ट्रेस हो सकता है। ओके, तो ये कई तरह के स्ट्रेस होते हैं। तो इसकी वजह से क्या होता है कि अगर जब भी हम स्ट्रेस या फिर डिप्रेशन वाली कंडीशन में होते हैं तो इसकी वजह से क्या होता है, ये जो स्ट्रेस होता है वो स्ट्रेस हमारे सीधा इफेक्ट करता है हमारी एपेटाइट पर। एपेटाइट यानी कि हमारी जो भूख लगने की प्रोसेस होती है वो प्रोसेस को ही कम कर देता है। यानी कि आप जब भी खाना खाने जाओगे तो आपका जो खाने खाने का जो खाना खा रहे होते हैं उसको आपका मन नहीं लगता है, आपको खाने का मन नहीं लगता है। तो इसकी वजह से आपको क्या होगा, आपका जो माइक्रो न्यूट्रिएंट्स का जो बैलेंस डाइट होगा वो बैलेंस डाइट कम रहेगा, या फिर आपके जो खाने की जो न्यूट्रिशन होगा वो भी कम जाएगा, तो इसकी वजह से आपको वेट लॉस की प्रॉब्लम रह सकती है। ये जो स्ट्रेस होता है वो दूसरी कि, किस तरह पर इफेक्ट करता है, वो हो, करता है हमारा जो मेटाबॉलिज्म होता है वो उसको इंक्रीज़ कर देता है। ओके, तो मेटाबॉलिज्म अगर हम इसकी वजह से क्या होता है, हम जो भी खाना खा रहे हैं वो खाना तो हम खाना खा ले, ले लेते हैं, लेकिन जो इसका मेटाबॉलिज्म अगर इंक्रीज़ होगा तो इसकी वजह से क्या होगा, वो खाना जल्दी से जल्दी बर्न आउट हो जाएगा या फिर वो जल्दी से जल्दी एनर्जी के रूप में वो डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा। तो इसकी वजह से क्या होगा, वो खाना हमारे शरीर में टिकेगा ही नहीं और इसकी वजह से हमें वेट लॉस की प्रॉब्लम रहती है या फिर weight gain करने में हमें डिफ़िकल्टी लगती है। ओके दोस्तों, इसके बाद का जो कारण होता है वो होता है malabsorption syndrome. दोस्तों इसमें क्या होता है कि हमने जो भी खाना खा लिया, ओके, हम खाना तो बहुत ज़्यादा खा ले खा रहे हैं, लेकिन इसमें क्या होता है कि जो भी खाना खाए लिया वो हमारे सबसे वो हमारे बॉडी में एब्जॉर्ब होता है हमारी छोटी आंतों में। यहाँ पर होती है हमारी छोटी आंतें, ओके, ये छोटी आंतों में हमारा जो खाना होता है वो छोटे छोटे टुकड़ों में से वो एब्जॉर्ब होता है हमारे छोटी आंतों में, और ये जो खाना होता है वो खाना हमारे होता है ब्लड में मिक्स हो जाता है। जैसे कि माइक्रो न्यूट्रिएंट्स होते, मैंने आगे बात करी थी ना माइक्रो न्यूट्रिशन, वो जो माइक्रो न्यूट्रिएंट्स होता है वो हमारे ब्लड में मिक्सअप हो जाता है और ये ब्लड के थ्रू कहाँ पर जाता है, हमारी बॉडी के सेल में जाता है और वहाँ पर हमारी एनर्जी में कन्वर्ट होता है। लेकिन अगर हम खाना तो खा रहे हैं, लेकिन अगर ये जो छोटी आंत में कोई भी टाइप का डिजीज़ होता है तो इसकी वजह से क्या होगा, ये जो छोटी आंत होती है वो छोटी आंत जो माइक्रो न्यूट्रिएंट्स होते हैं उसको एब्जॉर्ब नहीं कर पाती है। यानी कि हम खाना तो खा रहे हैं लेकिन हमारा जो खाना होता है वो बॉडी में नहीं पहुंच पाता है, यानी कि ये एब्जॉर्ब ही नहीं कर पाती है। तो अगर ये एब्जॉर्ब नहीं कर पाती है तो इसकी वजह से अपने आप ही हमारा जो वेट होता है वो लॉस होने शुरू हो जाता है, या फिर हमारा जो वेट होता है उसको गेन करने में हमें प्रॉब्लम रहती है। तो छोटे आंतों में ऐसे कौन कौन से डिजीज़ होते हैं जिसकी वजह से जो एब्जॉर्प्शन की प्रोसेस होती है वो एब्जॉर्प्शन की प्रोसेस नहीं होती है। ओके, तो सबसे पहला डिजीज़ होता है वो होता है आईबीडी। ओके, इसके बाद का होता है आईबीएस, सीलियक डिजीज़ हो गया, बैक्टीरियल ओवरग्रोथ हो गया, सिस्टिक फाइब्रोसिस हो गया। अगर इन तरीके से डिजीज़ है आपको तो इसकी वजह से क्या होगा, आपकी जो छोटी आंत होती है वो छोटी आंत में ये जो खाना होता है वो पूरी तरीके से एब्जॉर्ब नहीं होता है और आपकी बॉडी में वो पहुंच ही नहीं पाता है। ओके, तो ये हो गया malabsorption syndrome, जिसकी वजह से भी आपको weight gain करने में डिफ़िकल्टीज होती है। दोस्तों इसके बाद का जो कारण होता है वो होता है जीनेटिक्स। जीनेटिक्स मतलब कि अगर आपके मदर या फिर फादर को weight gain करने में डिफ़िकल्टी होती है या फिर वो भी नॉर्मल वेट में है तो आपको वेट बढ़ाना, वो आपका वेट बढ़ना कम चांसेस रहता है। इसके पीछे क्या कारण होता है कि आपका जो डीएनए होता है वो आपको डीएनए आपके मदर या फिर फादर में से मिलता है। जैसे कि आपके किसी भी मतलब क्या होता है कि अगर आपके जो हेयर होते हैं वो आपके फादर पर गए होते हैं, आपकी जो बॉडी होती है वो आपके मदर पर गई होती है, जैसे कि आप इस फिगर में देख सकते हैं। ओके, तो आपके एक, एक जेनेटिक्स होते हैं, वो जेनेटिक्स भी आपको weight gain करने में डिफ़िकल्टीज पैदा कर सकता है। तो दोस्तों अगला जो कारण होता है वो होता है डायबिटीज़ मेलेटिस। डायबिटीज़ मेलेटिस में क्या होता है कि हमारा जो इंसुलिन कम हो जाता है। इंसुलिन का काम हो, क्या होता है कि जो हमारे ब्लड में जो माइक्रो न्यूट्रिएंट्स थे, जो ग्लूकोज था, उसको बॉडी के सेल्स तक पहुंचाने का काम कौन करता है, इंसुलिन करता है। लेकिन हमारी बॉडी में अगर इंसुलिन ही कम होता है तो इसकी वजह से क्या होगा, हमारी बॉडी में जो ब्लड होता है उसमें ही ग्लूकोज रह जाता है। तो इसकी वजह से क्या होता है कि ग्लूकोज की जो बॉडी तक, वो बॉडी सेल्स तक ग्लूकोज नहीं पहुंच पाता है। तो इसकी वजह से क्या होगा, हमारी बॉडी को एनर्जी की ज़रूरत तो पड़ेगी लेकिन ग्लूकोज नहीं है तो वो क्या करेगी, हमारी बॉडी में से जो फैट होता है और मसल्स होता है वहाँ से एनर्जी को यूज़ करती है हमारी एनर्जी के लिए। ओके, तो इसकी वजह से क्या होगा कि ज़्यादा से ज़्यादा फैट और जो मसल्स होता है वो बर्न आउट हो गए, उसको कैलोरी उस इसकी वजह से यहाँ पर से एनर्जी मिलेगी। तो इसकी वजह से ऑटोमेटिकली क्या होगा, हमारी बॉडी में फैट कम रहेगा और इसकी वजह से हमारा जो वेट होता है वो कम रहेगा। तो ये हो गया दोस्तों डायबिटीज़ मेलेटस एक होता है वजन कम होने के पीछे का रीज़न। ओके, तो दोस्तों अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो, किसी भी तरह से हेल्पफुल रही हो तो इस वीडियो को लाइक करना और आगे ऐसे हेल्थ नॉलेज से रिलेटेड videos देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना, बेल आइकन जरूर प्रेस करना ताकि मेरे नए वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिल सके। सब्सक्राइब और बेल आइकन जरूर प्रेस करना दोस्तों। Thank you, मिलते हैं अगले वीडियो में।